आज मैं cabbage से बनी बहुत ही टेस्टी लाजवाब कोफ्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे खाने के बाद ना आप सारी सब्जियों का टेस्ट भूल जाओगे। सच में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो देर किस बात की, इस लाजवाब सब्जी बनाना शुरू करते हैं। Welcome to my YouTube channel cooking with Simmo. तो बंद गोभी की कोफ्ता बनाने के लिए हम यहाँ पे हाफ के जी जितना बंद गोभी लिए हैं। और यहाँ पे एक और काम बहुत आसान कर दिया, किसे आपको घिसने में टाइम वेस्ट नहीं करना होगा। इसे आप रफली चॉप कर ले, आप जैसे भी करना चाहो वैसे कर लें। इसके बाद एक चॉपर लेंगे। ये चॉपर हर किसी के घर में अवेलेबल होता है। तो इसमें हम बंद गोभी के पत्ते को डालेंगे। घंटों के काम आप चुटकियों में कर सकते हो इससे। तो मैं तो इसी से कट कर रही हूँ। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप कद्दूकस भी कर सकते हो। और ये देखिए बहुत अच्छे से फाइन चॉप्ड हो गया है। तो है ना घंटों का काम मिनटों में करने वाला ये चॉपर। तो इसी तरीके से पूरे पत्ते गोभी को हम अच्छे से चॉप कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक और नमक को अच्छे से मिक्स करके 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। नमक डालने से ये हमारा जो पत्ता गोभी है वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा और इससे पानी छोड़ देगा। तो ये देखो बंद गोभी से पानी छोड़ दिया तो पानी को निचोड़ कर साइड कर लेंगे और सारे बंद गोभी को एक थाली में हम अलग कर लेंगे। और हाँ, यहाँ का जो इसमें पानी निकलेगा ना वो फेंकना नहीं है, आप सब्जी में यूज़ कर सकते हो। तो इसी तरीके से हम सारे पत्ते गोभी को अच्छे से निचोड़ निचोड़ कर निकाल लेंगे। जब पानी को निचोड़ लेंगे तो उसके बाद हम बंद गोभी में डालेंगे नमक, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर और आधा चम्मच के करीबन हम डालेंगे गरम मसाला और एक चम्मच डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। फिर दो चम्मच हम बेसन डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेसन यहाँ इसलिए डाले हैं ताकि इसमें अच्छे से बाइंडिंग हो सके, ताकि जब हम इसे फ्राई करें ना तो बॉल्स जो है खुले नहीं। और इस तरीके से मिक्स करने के बाद हम छोटे-छोटे इसके बॉल्स बना लेंगे। और इसी तरीके से सारे पत्ते गोभी से हमने बॉल्स बनाकर रेडी कर लिया है। अब बारी है इसे फ्राई करने की। तो तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। फ्राई करते समय मीडियम फ्लेम रखना ताकि ये अच्छे से अंदर तक कुक हो सके। इसे एकदम ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है, जैसे हम मंचूरियन बॉल्स के लिए फ्राई करते हैं उसी तरीके का। तो फ्राई करने में कम से कम आपको पाँच से छः मिनट लग ही जाते हैं। और देखिए देखते देखते हमारा गोल्डन कलर आ गया है इसमें। तो हम इसे हल्का सा और अच्छे से फ्राई करेंगे। इसे अच्छे से फ्राई करने से होगा कि ये ऊपर से कुरकुरा रहे। जब आप इसे ग्रेवी में डालोगे ना ये फटेगा नहीं और टूटेगा नहीं। तो हमने इसे फ्राई कर लिया है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब बनाएंगे हम इसका ग्रेवी। तो चलिए देखते हैं ग्रेवी कैसे बनेगा। तो उसके लिए हम एक कढ़ाई ले लेंगे जिसमें हम डालेंगे ऑयल, साथ में डाल देंगे आधा चम्मच सरसों। सरसों जब चटक जाए तो इसमें हम डालेंगे कटे हुए प्याज और कटे हुए प्याज को भी अच्छे से हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। भूनते वक्त ही थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे। नमक डालने के बाद तीन से चार मिनट के लिए और भून लेंगे ताकि हमारा प्याज का कलर जो है गोल्डन ब्राउन हो जाए।
ये देखिए हमने प्याज को अच्छे से भून लिया है, इसका कलर भी चेंज हो गया तो अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ बेसिक मसाले। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर। साथ में डालेंगे आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। फिर क्या, हमें मसाले को अच्छे से एक मिनट के लिए भून लेना। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो चम्मच बेसन। बेसन हम यहाँ पे इसलिए यूज़ कर रहे हैं ताकि हमारा ग्रेवी जो है हल्का थिक बन सके। और बेसन को भी डालने के बाद एक मिनट के लिए भून लेना। जब मसाला भुना जाए तो अब हम इसमें ऐड करेंगे कटे हुए टमाटर। और टमाटर को भी अच्छे से भूनेंगे तब तक भूनना है जब तक टमाटर जो है ना हल्का कुक ना हो जाए। और ये देखो हमारा टमाटर जो है ना कुक अच्छे से हो गया है और मसाले में पूरे तरीके से मिक्स हो गया है। तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे पानी। देखो गाइस, हमने वो पानी को फेंका नहीं था जो हमने पत्ते गोभी से निचोड़ा था ना, वही पानी हम यहाँ पे इस्तेमाल किए हैं। तो आधा कप पानी और ऐड कर लेंगे। आप अपने ग्रेवी के अनुसार पानी कम या ज़्यादा कर सकते हो। और पानी डालने के बाद कढ़ाई का लीड लगा देंगे पाँच मिनट के लिए। जब ग्रेवी में बॉयल आना स्टार्ट हो जाए ना तो इसमें हम डाल देंगे कोफ्ते। और कोफ्ते डालने के बाद एक से दो मिनट और कुक करना। अगर ज़्यादा कुक करोगे तो आपके कोफ्ते जो है फटना शुरू हो जाएंगे। तो बस मैं एक मिनट के लिए कुक की हूँ। तो ये लीजिए हमारा टेस्टी दा तड़कता भड़कता कोफ्ता बनकर तैयार है। हमने हाफ के जी पत्ते गोभी से पूरे फैमिली के लिए एक बार में इतना टेस्टी सा सब्जी बनाकर तैयार कर लिया है। अब आप इसे चावल के साथ या फिर रोटी के साथ सर्व करें। ये दोनों के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आई होप आप लोगों को ये पत्ता गोभी के कोफ्ते पसंद आए हो। तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलना और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you. Thank you for watching this video. Please like and subscribe my channel. Thank you.